साथ संगत जी प्रेम से कहना धन नरंकार जी एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही चानल पर तो चलिए आज की साखी सुनते हैं साथ संगत जी राघव एक बड़े से कारखाने में मेनेजर था राघव का वेतन भी बहुत अच्छा था उसके पास गाड़ी बंगला बैंक बैलेंस सब कुछ था फिर राघव की शादी रीमा से हो गई दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे शादी के दो सालों के बाद उनके घर पर एक बेटे का जनम हुआ पती पतनी के खुशी का ठीकाना ही नहीं रहा अब रीमा ने अपने पती राघव से कहा हम अपने बेटे को गुरुकुल में पढ़ने भेजेंगे वहाँ इसे बहुत ही अच्छे संसकार मिलेंगे तब राघव ने पतनी से कहा आरे अब गुरुकुल का जमाना चला गया आजकल तो आधुनिक जमाना है कंप्यूटर का जमाना है मैं अपने बेटे को चार्टेड अकाउंटेंट बनाऊंगा अब दो सालों के बाद उनके घर पर दूसरे बेटे का जनम हुआ पतनी ने फि कंपनी का मालिक होगा अब तीन सालों के बाद उनके घर पर तीसरे बेटे का जनम हुआ अब पहले की तरह ही पतनी ने इस बेटे को भी गुरुकुल में भेजने की बात कही परन्तु राघव बोला अरे भाग्यावान आज के दुनिया में साब पैसे का बोल बाला है मेरा ये बेटा एकनॉमिक्स पढ़ेगा और बाद में अम्बिय करेगा ये पैसे में खेलेगा और दो सालों के बाद उनके घर पर जब चोथे बेटे का जनम हुआ तब राघव ने रीमा की बात मान ली और अपनी चोथे बेटे को गुरुकुल में पढ़ने के लिए बेज दि उनका चोथा बेटा बहुत ही शान सभाव का था उसने संस्कृत में एम्मे किया और वो एक विध्यालय में पढ़ानी लगा अब एक दिन राघव ने मजाक में अपनी पतनी रीमा से कहा देखो मेरे तीनों बड़े बेटे बड़ी बड़ी गाडियां चलाते हैं बहुत ब अभी जिन्दगी में एक गाड़ी भी नहीं खरीद पाएगा तब रीमा ने राघव से कहा चलिए आप तो खुश है ना लेकिन मेरे मन में अभी भी एक शंका है चलिए आज आपके तीनों बेटों की और मेरे एक बेटे की परिक्षा ली जाए राघव भी सहमत हो गया अपने चहरे पर नाखुन से कुछ निशान बना लिये और आखों में नकली आशू लाकर वो खुद को तयार करके बाहर के कमरे में बैठ गई और राघव को रीमा ने अंदर के कमरे में छुपकर बैठने के लिए कह दिया अब जैसे ही उन लोगों का पहला बेटा आया री बेटे ने पूछा मा क्या हुआ तो रीमा बोली बेटा आज तुम्हारे पिताजी ने मुझे बहुत मारा है पहला बेटा बोला अरे पिताजी सठिया गए है क्या जरा उन्हें बुलाओ मैं देखता तो हूँ उन्होंने आपको हाथ कैसे लगा दिया अब दूसरे और तीस बेटे के आने के बाद भी रीमा ने यही नाटक किया अब दूसरे और तीसरे बेटे ने भी मा का जब यह नाटक देखा तो उन दोनों ने भी अपने पिता के लिए बहुत अप्शब्द कहे और तीनों ने कहा जब पिताजी घर पर आ जाएं तो हमें हमारे कमरों से बुल के कमरे में बैठा उनका पिता राघव ये सुनकर बहुत हैरान था राघव की आखों में आसू था क्योंकि उसने सब सुन लिया था राघव सोचने लगा कि के इस तरह से मैंने जीवन भर की कमाई इन तीनों पर लगा दी और सिरफ एक बात सुनने पर ही मेरे बेटे मेरे मा आप तो पिताजी के लिए ऐसे अफ्शब्द मत कहिए आपको क्या पता क्या पता पिताजी को किसी बात पर गुस्ञा आ गया होगा आरे आप दोनों तो एक दूसरे के पूरक हो पिताजी आपके बिना अधुरे हैं मा अगर उन्होंने थोड़ा गुस्सा दिखा भी दि उन्हें उचा बोलते हुए भी नहीं सुना है जरूर आपको ही मा कोई गलत फैमी हुई होगी जिसकी वज़े से पताजी को गुस्सा आ गया और उन्होंने आपको मार दिया याद कीजिए मा जब आप बिमार थी तो पताजी दिन रात आपकी सेवा में लगे रहती थी आपके बिस्तर के पास बैठे रहते थे पताजी बहुत अच्छे है मा आपको तो अपने आपको धन्य समझना चाहिए कि आपके पती हमारे पताजी इतने अच्छे हैं अवश्य ही आप दोनों के बीच में कोई गलत फैमी हुई है जो बातचीत से दूर की जा सकती है किरिपया मा ने अपने चोथे बेटे को गले से लगा लिया और मा जोड़ जोड़ से रोने लगी अब उनके पता भी कमरे से बहार आ गए पता की आखों में भी आशू थे वो पतनी के बोलने से पहले ही बोल पड़े रीमा तुम सही कहती थी किताबों की पढ़ाई पैसे त्यादी स उपर होती हैं संसकार और ये बाद मेरे इस बेटे ने साबित कर दी अब पिता ने आगे बढ़कर अपने चोथे बेटे को कस कर सीने से लगा लिया बेटे की आखों में भी आशू थे क्योंकि आज तक उसके पिता ने कभी भी उसे इस तरह से गले से नहीं लगाया था रीमा ने अपने पती राघव से कहा आपके तीनों बेटों को बड़े बड़े स्कूलों में और कॉलेजों में ज्यान तो बहुत मिला पर अन्तु उन्हें संसकार नहीं मिले और मेरे इस बेटे के संसकार इसके गुरु कुल की ही देन है इसने धरम गरंथ पड़े है इसने कल हर एक माता पिता लाखो रुपए खर्च करके अपने बच्चों को डिगरियां तो दलवा देते हैं परन्तु वो लोग माता पिता ये कभी नहीं देखते कि उनके बच्चे अच्छे इंसान बने भी है या नहीं उनके अंदर संसकार है या नहीं आप इस बात से कितना सह अपनी राय कमेंट वाला जरूर बताईएगा साखी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर कीजेगा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा आप सभी सिफर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ साथ संगत जी प्यार से कहना धन नरंकार जी